रंबीर कपूर से ब्रेक अप के बाद कैटरीना ने महसूस किया कि उनके पास कोई बड़े बजट की फिल्म नहीं है बुरे समय में उन्हें सलमान खान की याद आई और सलमान खान ने उन्हें टाइगर जिन्दा है जैसी बड़ी फिल्म दिला दी टाइगर जिन्दा है वही से शुरू होगी जहाँ पर एक था टाइगर खत्म होई थी सल्मान खान रौ एजिन्ट की किरदार में नजर आएंगे कैटरीना पाकिस्तानी लड़की जीया के किरदार में ही होगी आम तोर पर सल्मान की फिल्मों में हिरोईन महस शोपीस होती है लेकिन इस बार कैटरीना का रौल बेहद दमदार है उनके रौल का खुलासा हो गया है कैटरीना कैप का किरदार ग्रेश शेट्स लिए हुए है वे इस बार सल्मान को पकड़ने के लिए अपने चार्म का उप्योग करेंगी वे सल्मान को पकड़ने के लिए जाल बिछाएंगी ताकि इस भारतिय एजेंट को पकड़ कर वे पाकिस्तान ले जा सके कैटरीना को अपनी अभिनेक शमता दिखाने का भरपूर अफसर मिलेगा पहले भाग की तरह पर दूसरे भाग में भी एक्शन करती नज़र आएंगी फिल्म की अधिकान शूटिंग इस बार यॉर्प में होगी और कुछ हिसाब भारत में फिल्म आया जाएगा